हाय डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर मीनाक्षी गोयल। आज के इस वीडियो में हमारे टॉपिक का विषय रहेगा कि जो डिलीवरी के बाद वजन बढ़ जाता है उसको हम कम कैसे करें। ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है और इस समस्या से हर इंडियन फीमेल्स को अपना सामना करना पड़ता है। बहुत ही टेन परसेंट फीमेल्स ऐसी होती हैं जो अपना डिलीवरी के पहले जो वेट होता है उसको वो बाद में उसी वेट पे आ जाती हैं। नाइन्टी परसेंट फीमेल्स का वेट डिलीवरी के बाद बढ़ जाता है या फिर जो बढ़ा हुआ वेट है उनको उनको कम करने में बहुत ही मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। काफ़ी सारे पेशेंट्स की ये कंप्लेन होती है कि हमारा तो पेट निकले के निकले ही रह गया। तो क्या इन चीज़ों का कोई सोल्यूशन है? क्या ऐसा करें जिससे इफ़ेक्टिवली हमारा वज़न कम हो सके, हमारा पेट अंदर जा सके? इसी सारी विषयों पे आज हम चर्चा करेंगे अपने इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि डिलीवरी के बाद, अबॉर्शंस के बाद फीमेल्स का वज़न क्यों बढ़ जाता है। तो इसका एक ही रीज़न रहता है कि जब भी प्रेगनेंसी होती है तो हमारी बॉडी से बहुत सारे विटामिन, बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स वो खींच लेती है। प्लस जो हमारी मसल्स हैं वो वीक हो जाती है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, क्योंकि हम उतना फिजिकली एक्टिव नहीं रह पाते। नौ महीने हमारी जो फिजिकल एक्टिवनेस है उतनी नहीं होती जितनी हमारी रूटीन में होती है, तो जो हमारी मसल्स हैं वो वीक हो जाती हैं, जिसकी वजह से हमारा basal metabolic rate, basal metabolic rate होता है कि जो हम खाना खा रहे हैं उसको हम कितना ऊर्जा में कन्वर्ट कर रहे हैं, वो हमारा कम हो जाता है, जिसकी वजह से अगर आप सेम खाना खा रहे हो तो भी आपको आपका वेट गेन होगा। प्लस आपको थकावट महसूस होती है, आपको लगता है जैसे आपके शरीर में जान ही नहीं है। आपको छोटे-छोटे काम जो पहले आप आसानी से कर लेते थे वही काम करने में अब आपको ज़्यादा मेहनत लगती है, आपको ज़्यादा थकान महसूस होती है। तो इन सारी चीज़ों को ठीक करने के जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो आज मैं आपसे डिस्कस करूँगी। जो वज़न बढ़ गया है अब उसको कैसे कम करें, तो सबसे जो इम्पॉर्टेंट मूल मंत्र है कि हमारी जो फिज़िकल एक्टिविटी कम हुई थी, हमारी जो मांसपेशियां कमज़ोर हुई हैं जिसकी वजह से हमारा पेट ढीला है, आगे है, बढ़ा हुआ है, प्लस हमें थकान होती है, तो ये चीज़ें एक्सरसाइज करने से इनकी जो मांसपेशियों की क्षमता है जो वो बढ़ती है। कितनी भी आप दवाई ले लो, जब तक आप एक्सरसाइज नहीं करोगे, मसल स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज जो होती है, बॉडी वेट एक्सरसाइज भी होती है, जैसे कि बॉडी वेट स्क्वाट्स हो गए, माउंटेन क्लाइंबिंग हो गई, प्लैंक्स हो गए, इस तरह की एक्सरसाइजेज होती हैं जिससे कि बॉडी की मसल की स्ट्रेंथ बढ़ती है। स्ट्रेंथ मतलब ताकत। प्लस जो लोग जिम में जाते हैं, वेट ट्रेनिंग करते हैं, इस तरह की ट्रेनिंग आप घर पे भी कर सकते हो, लेकिन आपको स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। ये बातें आपको रूटीन में नहीं कोई पता होती है आपको, और जब बहुत अरसा निकल जाता है, कई बार दस बारह साल निकल जाते हैं, तब आपको समझ आता है कि उस वक्त अगर आप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करते तो आपकी जो बॉडी की बिगड़ी हुई शेप थी वो वापस आ जाती। तो स्ट्रेंथ ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मसल की वीकनेस को कम करने के लिए। जैसे जैसे आप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करते जाते हो आपको अपनी बॉडी में एनर्जी फील होती जाती है, आपकी जो हर मसल्स हैं वो स्ट्रांग होती हैं और आप कोई भी काम है जो आप पहले मुश्किल से कर रहे थे वो आप आसानी से कर पाते हो। सेकंड, हमको अपनी जो कैलोरीज हम ले रहे हैं उसको हमें बर्न भी करना है। अगर हम कैलोरीज सपोज़ हम 1800 कैलोरी ले रहे हैं और हम बर्न सिर्फ 1300 कैलोरी कर रहे हैं, तो 500 कैलोरीज जो बच गई वो फैट में कन्वर्ट हो जाती है, फैट जिसकी वजह से मोटापा आता है। तो आपको वो 500 कैलोरीज खर्च करनी है। खर्च करने का जो बेस्ट तरीका होता है वो होता है वॉकिंग। आप वॉकिंग करिए या फिर आप एरोबिक्स करिए, कार्डियो करिए, है ना। तो जो ईजिली अवेलेबल है वो है वॉकिंग। आप कम से कम मिनिमम दस हज़ार स्टेप्स रोज़ करिए। जब आप दस हज़ार स्टेप्स करते हो तो आपकी तीन सौ साढ़े तीन सौ कैलोरीज बर्न हो जाती हैं। अगर आपके घर में सीढ़ियाँ हैं, चढ़ना है, उतरना है, घर में भी आप फिजिकली एक्टिव रहिए तो आप ज़्यादा कैलोरीज बर्न करोगे, प्लस आप एक्सरसाइज करोगे तो उससे आपके बॉडी में स्ट्रेंथ आएगी, प्लस आपका वेट लूज़ होगा। सेकंड एस्पेक्ट डाइट। डाइट का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। डाइट में हम लोग कई बार पानी कम पी रहे होते हैं, पानी हमें ज़्यादा पीना है। ज़्यादा पानी पीने से हमारा मेटाबॉलिक रेट जो होता है वो फास्ट होता है। हम जो खाना खा रहे हैं वो अच्छे से डाइजेस्ट होएगा, बॉडी में अच्छे से उसका ऑक्सीडेशन होएगा, सारे एंजाइम्स हैं, सारे केमिकल रिएक्शंस अच्छे से होते हैं, तो वो प्रॉपर उसको डाइजेशन में हेल्प करता है हमारा, और मेटाबॉलिज्म का रेट जो है वो बढ़ जाता है। सेकंड, प्रोटीन डाइट लेनी है हमको। जो चीज़ें अच्छी गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन होती हैं, जैसे दूध है, दही है, पनीर है, सोयाबीन है, दालें हैं, राजमा है, छोले हैं, कुछ एक सब्जियां होती हैं जिनमें प्रोटीन की मात्रा ठीक होती है, जैसे पीस है, मटर है, मशरूम है। तो इस तरह की आप, आप अपनी प्रोटीन डाइट का ज़रूर ध्यान रखिए। प्रोटीन कम से कम थर्टी टू फोर्टी परसेंट जो आपका कैलोरीज़ है वो प्रोटीन से आनी चाहिए। कई बार वेजिटेरियंस होते हैं, लेकिन कुछ लोग फिर भी एग खाते हैं, तो एग बहुत ही अच्छा सोर्स है प्रोटीन का, तो आप एग अगर दो एग रोज़ के खाते हो तो वो बहुत अच्छा है। और अपनी जो कार्ब्स की मात्रा है वो आप थोड़े कॉम्प्लेक्स कार्ब खाइए, जैसे कि आपके मोटा अनाज हो गया, बाजरे की रोटी हो गई, मक्के की रोटी हो गई, इन चीज़ों से पेट भी जल्दी भरता है और इसमें फाइबर ज़्यादा होते हैं, तो ये स्लो इसका जो ग्लूकोज़ निकलता है वो धीरे-धीरे निकलता है। तो अगर ग्लूकोज़ के स्पाइक्स तेज़ से नहीं आते हैं तो उससे क्या है, हमारी बॉडी में जो इंसुलिन है वो एक लिमिटेड मात्रा में निकलता है। अगर हम ज़्यादा मीठा खाते हैं तो उससे क्या है, इंसुलिन तेज़ी से बढ़ता है। जो ज़्यादा इंसुलिन बॉडी में निकलता है तो उससे कई सारी बीमारियां बनती हैं। ज़्यादा इंसुलिन बॉडी में फैट डिपॉजिट कराता है, पीसीओडी करता है। तो हमें अपने इंसुलिन के लेवल को कंट्रोल में रखना है, उसको ज़्यादा खर्च नहीं करना। प्लस फैट है, जैसे कि आप कई बार हमारे यहाँ प्रचलन है डिलीवरी के बाद बहुत ज़्यादा घी देने का, बहुत ज़्यादा मीठा देने का, तो वो चीज़ें आप बहुत ही लिमिटेड अमाउंट में खाइए। घी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है बॉडी के लिए। घी से हमारे बॉडी में काफ़ी सारे विटामिन का एब्जॉर्प्शन होता है, विटामिन ए, डी, ए के, लेकिन सिर्फ बीस से तीस ग्राम घी ही एक दिन में एक लेडी को चाहिए होता है, उससे ज़्यादा नहीं चाहिए। तो इसलिए आवश्यकता से ज़्यादा खाने से वो फैट में कन्वर्ट होगा, तो इन चीज़ों का आप परहेज़ करिए।
अब नेक्स्ट प्रॉब्लम ये आती है, काफ़ी पेशेंट्स कहते हैं कि हम बहुत ज़्यादा कम खा रहे हैं और हम एक्टिविटीज़ भी कर रहे हैं, एक्सरसाइज भी कर रहे हैं, फिर भी हमारा वेट लॉस नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि ये भी एक गलत प्रैक्टिस है। अगर आप बहुत ज़्यादा कम खाते हो, आप नौ से हज़ार जैसी कैलोरीज पे जाते हो, तो आपका जो मेटाबॉलिज्म है वो बहुत ही स्लो हो जाता है। तो आप वो जितना भी खाना खाओगे वो उसको फैट में कन्वर्ट करेगा, क्योंकि बॉडी को लगेगा कि उसको खाना कम मिल रहा है तो वो उसे ज़्यादा बचाना चाहेगा बॉडी में, और बचाने के लिए स्टोर करना चाहेगा। जो स्टोर करती है बॉडी एनर्जी को वो फैट के रूप में करती है। इसलिए अगर आप बहुत ही ज़्यादा कम खा रहे हो और फिर चाहे आप एक्सरसाइज कर रहे हो तो कई बार उसके बाद उस तब भी वेट लॉस नहीं होता है। तो आपको इतना कम नहीं खाना कि आपका जो मेटाबॉलिज्म है वो स्लो हो जाए। आपको कितना खाना है, आपकी जो बॉडी मास इंडेक्स होता है, जो कि वेट, आपका जो वेट है और आपकी जो हाइट है उससे निकलता है। जैसे आप इस फॉर्मूले में देख रहे हो, वेट डिवाइडेड बाय हाइट का स्क्वायर इन मीटर्स। तो आपका जो बेजल बॉडी मास इंडेक्स आपका जो निकल के आता है उसके हिसाब से आपकी कैलोरीज होती हैं, जो कि आपको गूगल से कैलोरीज कैलकुलेटर्स होते हैं उससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी बॉडी वेट के हिसाब से आपकी कैलोरी की कितनी आवश्यकता है आपको एक दिन में खाने की। सपोज़ आपका सिक्स, आपका वजन है पैंसठ किलो और आपकी हाइट है पाँच फुट तीन इंच है, तो इसका करीब करीब आपकी जो मेंटेनेंस कैलोरीज है, जो आपकी बॉडी जिस पे मेंटेन रहेगी, ना बढ़ेगी ना कम होगी, वो अठारह सौ कैलोरीज निकल के आती है, जिसे हम मेंटेनेंस कैलोरीज कहते हैं। फिर अगर आप जब भी अपना डाइट चार्ट बनवाओ तो उसमें दो सौ कैलोरी कम का डाइट चार्ट बनवाओ अगर आपको वेट लूज़ करना है तो सोलह सौ, यानी कि आपको बहुत लो कैलोरी डाइट पे नहीं जाना है। तो इस तरह से अगर आप अपनी डाइट का चार्ट बनवाओगे किसी डाइटिशियन से, और जिसमें आप कैलोरीज कम भी खा रहे हो लेकिन इतनी कम नहीं खा रहे हो कि आपका मेटाबॉलिज्म कम हो जाए, यानी कि आपको ऐसे डाइट फॉलो करनी है कि आपका मेटाबॉलिज्म हाई रहे, प्लस आप एक्टिविटीज़ कर रहे हो जिससे आप कैलोरी स्पेंड कर रहे हो, खर्च कर रहे हो, तो उससे आपका वेट लॉस होता है। अब कुछ लोग कहते हैं हमारा पेट ढीला हो गया, आप स्पेशल एक्सरसाइजेज बताओ। स्पेशल एक्सरसाइजेस, पेट ढीला हो गया, अगर आप देखोगे यूट्यूब पे तो बहुत सारी आपको वीडियोस मिलेंगी, ये पांच एक्सरसाइज कर लो आपका पेट कम हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। आपको जब आप पूरी बॉडी की एक्सरसाइज करते हो तो पूरी बॉडी श्रिंक होती है। आप ऐसी कोई एक्सरसाइज नहीं है, चाहे आप कितनी भी कोर मसल एक्सरसाइज कर लो, कि आपका फैट सिर्फ पेट से जाएगा, वो फैट ओवरऑल जाएगा, वो आपके फेस से भी जाएगा, हाथ से भी जाएगा, टमी से, थाई से, हर जगह से वो बॉडी निकालेगी, वो बॉडी डिसाइड करेगी कौन सा फैट निकाला। और नॉर्मली अमूनन सबसे पहले बॉडी फेस का फैट कम करती है और जो टमी फैट है वो सबसे लास्ट में जाता है। तो आप ओवरऑल बॉडी की एक्सरसाइज करिए, ओवरऑल मसल स्ट्रेंथ पे ध्यान रखिए। आपको चेस्ट की भी एक्सरसाइज करनी है, बैक की भी करनी है, ट्राइसेप की करनी है, बाइसेप्स की करनी है, और आपको अपने लेग्स की भी एक्सरसाइज करनी है, प्लस कोर को भी ट्रेन करना है। तो जब आप फुल बॉडी एक्सरसाइज करते हो तो सारी जगह से आपका जो फैट है वो लूज़ होता है और आपकी बॉडी की टोन वापस आती है और आपकी जो पेट बाहर निकला हुआ है वो अंदर जाता है। आई होप आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी और इस वीडियो को शेयर करो अगर आपको लगता है ये वीडियो किसी के काम आ सकता है वजन कम करने में और जो मिथ्स है उसको ब्रेक करने में, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए। थैंक यू दोस्तों।